हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं कोस्ट गार्ड की नई भर्ती के बारे में, जिसके ऊपर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि sir coast guard Navik DB GD Yantrik की नई भर्ती कब आएंगी, कब नोटिफिकेशन जारी होने वाला है और जो नया नोटिफिकेशन आएगा उसमें Age Limit क्या रहेगी, क्या हम इस बार अप्लाई कर पाएंगे या नहीं और एग्ज़ाम कब होगा। प्लीज़ आप इसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो साथियों, आपके लिए वीडियो आ चुका है और भर्ती को लेकर सबको जानकारी देने वाले हैं और जो भी बताएंगे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो अंत देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए रहने वाला है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल आप सब्सक्राइब कर लेना। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं हम बिना किसी देरी के। मेरा नाम राम है, आप देखें Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। अब बात करते हैं आपकी नई भर्ती के बारे में। Coast guard Navik DB domestic branch GD general duty and Yantrik की नई भर्ती कब आएंगी? तो दोस्तों आपको बता दें न्यू वैकेंसी आपकी बहुत जल्दी आने वाली है और तीनों की वैकेंसी एक साथ आएंगी, क्योंकि तीनों का नोटिफिकेशन एक ही होता है और जो भी बताएंगे हम आपको क्लियर बताने वाले हैं, कोई घुमा फिरा के बातें नहीं बताएंगे। आपकी नई भर्ती का नोटिफिकेशन दोस्तों जुलाई में आने वाला, यानी कि अगले महीने में जारी कर दिया जाएगा फर्स्ट 2023 वाले बैच का। क्योंकि दोस्तों आईसीजी की वेबसाइट के अनुसार देखा जाए तो कोस्ट गार्ड की साल में दो बार भर्ती आती है, ठीक है। और साल में दो बार भर्ती कब आती हैं? एक आती है आपकी दिसंबर में, दिसंबर में एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाते हैं और एक आती है जुलाई में, ठीक है। और ये जो हम आपको बता रहे हैं अपनी तरफ से नहीं बता रहे हैं, कभी सोचो चलो हम आपको साइट पर ले चलते हैं तब हम आपको बताएंगे। साथियों जैसे कि आप देख सकते हैं recruitment circle first batch circle दोस्तों जो आपकी भर्ती आएंगी जुलाई में, ठीक है। जुलाई में एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे और सेकंड बैच का दोस्तों जो भर्ती आती है वो आती है दिसंबर में, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अगले महीने यानी कि हम कह सकते हैं जुलाई में दोस्तों नोटिफिकेशन आने वाला है। और जुलाई में नोटिफिकेशन कब जारी होगा तो दोस्तों हम आपको बता दें जुलाई के सेकंड वीक तक दोस्तों नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा आईसीजी की तरफ से, नेविक DB GD यांत्रिक का, ठीक है। सेकंड वीक में दोस्तों नोटिफिकेशन कभी भी जारी हो सकता है या उससे पहले पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा। और जुलाई में दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाने वाले हैं। हम आपको पहले के लिए कर रहे हैं ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं और केवल मेल ही अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो अगले महीने यानी कि जुलाई में नोटिफिकेशन आने वाला है और जुलाई के सेकंड सप्ताह से पहले पहले यानी कि सेकंड वीक से पहले पहले नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों 2021 में नोटिफिकेशन जो आया था वो जून में जारी किया गया था, ठीक है। 2021 में जून में नोटिफिकेशन आ गया था। इस बार दोस्तों भर्ती थोड़ा लेट हो चुका, लेकिन आप ऐसा मत सोचिए कि वैकेंसी कैंसिल हो गई है। वैकेंसी आएंगी आपकी अगले महीने दोस्तों नोटिफिकेशन आने वाला यानी कि जुलाई में, ठीक है। सेकंड वीक से पहले पहले नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएगा और जब नोटिफिकेशन आएगा तो सबसे पहले जानकारी आप तक पहुंचाने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना और हमने आपके लिए टेलीग्राम अकाउंट बना दिया है, यदि आपने ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना दोस्तों। जब नोटिफिकेशन आएगा तो हम टेलीग्राम पर अपलोड कर देंगे, आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों आपके एग्जाम के बारे में। आपको पता लग गया है कि अगले महीने में यानी कि जुलाई में आपकी भर्ती आने वाली है Navik DB GD यांत्रिक की। और भर्ती आने के बाद आपका एग्ज़ाम कब होगा दोस्तों? आपका एग्ज़ाम होने वाला सितंबर में। ध्यान दीजिए, सितंबर में आपका एग्ज़ाम होगा, सितंबर 2022 में। हम आपको दिखा देते हैं, सब कुछ पहले से ही फिक्स है, ठीक है। जुलाई में नोटिफिकेशन आएगा, एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे और सितंबर के मिड में दोस्तों आपका एग्ज़ाम होने वाला है सितंबर में। और ये कंफर्म है दोस्तों, क्योंकि आईसीजी अपने समय को लेकर बहुत पाबंद होती है, जो समय तय दी जाती है उसी पर सब कुछ काम कराती है। तो सितंबर में दोस्तों इस बार आपका एग्ज़ाम होने वाला है फर्स्ट 2023 वाले बैच का, ठीक है। ये वाली बात आप क्लियर समझ चुके हो। तो हमने आपको बता दिया है कि पहले बैच का नोटिफिकेशन कब आएगा और कब आपका एग्ज़ाम होने वाला है। बाकी जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में दोस्तों। जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, यानी कि Age Limit क्या हम इस बार अप्लाई कर पाएंगे या नहीं। तो आपको हम बता दें दोस्तों, वन मिनट, यदि आप Navik DB के लिए अप्लाई करोगे तो उसमें आपका क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, GD के लिए अप्लाई करोगे तो उसमें क्राइटेरिया आपका क्या होना चाहिए। तो दोस्तों पहले बात करते हैं हम GD एंड यांत्रिक की। बारहवीं पास के लिए भर्ती होंगी दोस्तों, आप किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर सकते हैं। और कुल मिलाकर जो भर्ती होंगी 260 होने वाले हैं GD की, ठीक है। तो इसमें आपकी एज क्या होना चाहिए दोस्तों, आपकी एज एक फरवरी 2001 से लेके एक फरवरी 2001 से लेके 31 जनवरी 2005 के बीच होना चाहिए। इस बार दोस्तों डीओबी यही रहने वाली है 100%, ठीक है, कंफर्म हो चुका है। यदि आपकी एज इसके बीच होगी तो आप Navik GD एंड यांत्रिक के लिए अप्लाई कर पाओगे। तो मिला लो, 1 फरवरी 2001 से पहले की नहीं होनी चाहिए, 31 जनवरी 2005 के बाद की नहीं होनी चाहिए। यदि आपका इसके बीच डीओबी है तो आप Navik GD एंड यांत्रिक के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और हाँ दोस्तों, नीचे कमेंट करके बताइए कि आपका डीओबी इसके बीच है या नहीं। अब बात करते हैं हम DB की, डोमेस्टिक ब्रांच की। 10वीं पास से भर्ती आएंगी दोस्तों ये, और आप किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर सकते हैं और केवल मेल ही अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। कुल मिलाकर 35 वैकेंसी होने वाली हैं टोटल। तो इसमें एज क्राइटेरिया क्या रखा है दोस्तों, तो हम आपको बता दें, आपकी एज 1 अप्रैल 2001 से लेके 1 अप्रैल 2001 से लेके 31 मार्च 2005 के बीच होना चाहिए। यदि आपकी एज इसके बीच होगी तो आप Navik DB के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मिला लो एक अप्रैल 2001 से लेकर 31 मार्च 2005 के बीच दोस्तों आपका डीओबी क्राइटेरिया होना चाहिए। और हाँ दोस्तों, यदि आप एस सी एस टी से आते हैं तो पाँच साल की एज में छूट आपको मिलने वाला है, और यदि आप ओबीसी से आते हैं तो तीन साल की एज में छूट आपको मिलने वाला है। लेकिन आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑल इंडिया वाला, ठीक है, नहीं है तो बनवा लो। और किस फॉर्मेट में चाहिए दोस्तों वो आईसीजी के साइट पर मिल जाएगा, नहीं तो आप ऐसा करना टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पर आपको फॉर्मेट मिल जाएगा कास्ट सर्टिफिकेट का, तो उसी फॉर्मेट में आपको बनवाना होगा। और कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास कंपलसरी होना चाहिए, नहीं है तो बनवा लीजिए, अभी आपके पास टाइम है। कुल मिलाकर 322 वैकेंसी है, ठीक है, और ये भी ऑल इंडिया हम आपको पहले ही बता चुके हैं। दसवीं पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं और डिप्लोमा पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका एज क्राइटेरिया यही रहेगा जो हमने आपको बता दिया है। तो ये पहले वाले बैच का एज क्राइटेरिया है, सेकंड 2022 वाले बैच का, और जो नई भर्ती आएंगी वो होंगी दोस्तों फर्स्ट 2023 वाले बैच की। और हमने आपको बता दिया है कि इस बार एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, उम्र सीमा। यदि आपकी एज एक अप्रैल 2001 से लेकर 31 मार्च 2005 के बीच होगी तो आप नेविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए अप्लाई कर पाओगे DB के लिए, ठीक है। और यदि आप GD एंड यांत्रिक के लिए अप्लाई करोगे तो एक फरवरी 2001 से लेकर 31 जनवरी 2005 के बीच होना चाहिए। कुल मिलाकर इसी के बीच आपका डीओबी होगा तो आप नेविक DB GD यांत्रिक के लिए अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी दोस्तों परेशानी आपको नहीं आने वाली है। और यदि आपको एज में छूट चाहिए तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय दोस्तों वो मांगा जाएगा, नहीं है तो बनवा लो, अभी आपके पास टाइम है। अगले महीने दोस्तों फॉर्म भरे जाने वाले हैं जुलाई में, ठीक है। नोटिफिकेशन अगले महीने आ जाएगा और जब नोटिफिकेशन आएगा तो हम आपको बता देंगे। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताइए कि आपका डीओबी इसके बीच है या नहीं, कमेंट करके जरूर बता कर जाना, सभी का रिप्लाई हम करने वाले हैं। फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही था, सब कुछ जानकारी हमने आपको दे दी है। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर दो, वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। और हाँ दोस्तों, चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं, कोई भी अपडेट आता है कोस्ट गार्ड की तरफ से। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।